बच्चों lecture नंबर फोर में आ जाओ। इसमें क्या करना हमें, find the number of terms in the expansion of the following. यहाँ हमारे पास फाइव एक्सपेंशन दे रखे हैं बाइनोमियल थ्योरम के, इसमें हमें नंबर ऑफ टर्म्स चाहिए, ठीक है। मतलब क्या है, कहने का ये मतलब है कि अगर मैं फर्स्ट जो गिवन है ना इसको मैं एक्सपेंड करूँ two x minus three y पे पावर नाइन, इसको मैं एक्सपेंड करूँ तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने आएंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या बता रखा है कि जो इंडेक्स होता है, इंडेक्स से एक ज़्यादा क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स। तो यहाँ पे इंडेक्स क्या नाइन, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे टेन। यहाँ हमारे पास इंडेक्स नाइन है ना, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे, number of terms, number of terms हो जाएंगे nine plus one. Nine plus one बोलने का मतलब क्या हो गया, टोटल टेन टर्म्स हो जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड में। सेकेंड में हमारे पास क्या है, one plus five root two x पे power nine plus one plus one minus five, sorry one minus five root two x पे पावर नाइन, ये हमारे पास दे रखा है, ठीक है। अब तुम ऐसे देखो कि ये जो टर्म है इसमें क्या है, बीच में प्लस है, इसमें क्या है प्लस, और यहाँ पे क्या है बीच में माइनस, और दोनों पे इंडेक्स सेम है। तो जब तुम इस वाले टर्म को एक्सपेंड करोगे और इस टर्म को एक्सपेंड करोगे तो क्या होगा, हमारा पहला वाला जो टर्म है ना वो ऐड हो जाएगा, और सेकेंड टर्म क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, फिर थर्ड टर्म क्या होगा, ऐड होगा, फोर्थ टर्म क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, एंड सो ऑन। बट हमारे पास इस एक्सपेंशन में भी टोटल कितने टर्म्स होंगे, टेन, इसमें भी कितने टर्म्स होंगे, टेन। ये ऑलरेडी मैंने बता रखा है प्रीवियस video lecture में, देखना इस टाइप के एक्सपेंशन को ऑलरेडी मैंने डील कर रखा है कि नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। अब मान लो कि अगर, चलो कोई बात नहीं, एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ। अगर हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकालना है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्सपेंड करेंगे तो क्या होगा, नाइन सी ज़ीरो और फाइव रूट टू एक्स पे पावर ज़ीरो, फिर प्लस क्या होगा, nine C one five root two x पे पावर वन, फिर क्या होगा, nine C two five root two x पे पावर टू एंड सो ऑन। कहाँ तक जाएगा ये, ये जाएगा nine C nine five root two x पे पावर नाइन। तो इस ब्रैकेट में कितने टर्म्स है, इस ब्रैकेट में टोटल टेन टर्म्स है, ठीक है। फिर प्लस ले लिया, फिर क्या हो जाएगा, nine C one five root two x पे पावर वन। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे माइनस है तो अल्टरनेट पॉजिटिव निगेटिव चलेगा, तो क्या हो जाएगा, nine C one five root two x पे पावर वन, फिर प्लस क्या हो जाएगा, nine C two five root two x पे पावर टू, फिर माइनस, अब लास्ट वाला टर्म क्या होगा, लास्ट वाला तुम टर्म तुम ऐसे देखो कि यहाँ पे sorry this is nine C zero zero, ये nine C one nine C two. अब तुम ऐसे देखो कि जब ऑड टर्म आ रहा है ना, मतलब कि नाइन सी वन, सी का जो जब सफिक्स ऑड है तो फिर टर्म क्या हमारा माइनस है, और जब सी का सफिक्स हमारा इवन है तो फिर टर्म क्या है, पॉजिटिव है। इसको तुम ऐसे भी देख सकते हो कि अगला टर्म क्या होगा, नाइन सी टू के बाद क्या होगा, फिर माइनस हो जाएगा nine C three five root two x पे पावर थ्री, ऐसे होगा ना। फिर क्या होगा, फिर प्लस होगा, नाइन सी थ्री के बाद क्या होगा, फिर प्लस हो जाएगा नाइन सी फोर, फिर क्या होगा फाइव रूट टू एक्स पे पावर फोर, फिर प्लस के बाद फिर माइनस होगा। लास्ट वाला टर्म पॉजिटिव साइन के साथ होगा या निगेटिव साइन के साथ, ये सोचो, निगेटिव साइन के साथ, क्योंकि जब भी सी का सफिक्स हमें ऑड मिल रहा है ना तो हमारा टर्म क्या है, निगेटिव, और जब भी सी का सफिक्स हमें इवन मिल रहा है टर्म हमारा क्या, पॉजिटिव। तो लास्ट वाला जो टर्म होगा वो हमारा क्या होगा, माइनस साइन के साथ, तो क्या होगा माइनस नाइन सी नाइन, और क्या होगा फाइव रूट टू एक्स पे पावर नाइन। अब तुम ध्यान दो, अगर इन दोनों टर्म्स को मैं ऐड करूं, इसको और इसको ऐड करूं, तो क्या हो रहा है हमारा फर्स्ट टर्म, इन दोनों का फर्स्ट टर्म तो ऐड होगा, सेकेंड टर्म कैंसिल हो जाएगा, फिर हमारे पास क्या होगा, थर्ड टर्म ऐड होगा, फोर्थ टर्म कैंसिल हो जाएगा। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, इसको तुम क्या लिख सकते हो, इन दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो टू, और ये क्या हो जाएगा nine C zero five root two x पे पावर ज़ीरो, फिर वन वाला क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, फिर टू वाला आ जाएगा नाइन सी टू, क्या होगा फाइव रूट टू एक्स पे पावर टू। यहाँ पे टू लिख दिया, इसका मतलब कि ये सारे टर्म्स क्या हो रहे हैं, ऐड हो रहे हैं। फिर क्या होगा प्लस नाइन सी टू के बाद four five root two x पे पावर फोर, फिर क्या होगा नाइन सी फोर के बाद six five root two x पे पावर सिक्स, सिक्स के बाद eight, nine C eight five root two x पे पावर एट। ठीक है, एट के बाद फिर तुम टेन नहीं जा सकते हो, नाइन सी टेन ये तो पॉसिबल नहीं है, because जो सी का जो सफिक्स होता है उससे ज़्यादा सी का सॉरी सी का जो प्रीफिक्स होता है उससे ज़्यादा सफिक्स हो नहीं सकता, तो नाइन सी टेन तो जा नहीं सकते, तो मतलब इतने ही टर्म्स हैं। टोटल कितने टर्म्स हो गए, one two three four and five, तो टोटल कितने टर्म्स आ जाएंगे हमारे पास, फाइव टर्म्स आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है।
अब आ जाओ थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट हमारा क्या है, अब यहाँ पे देख लो, थर्ड पार्ट में क्या root x plus root y to the power ten. तो यहाँ तो ये तो सिंपल बाइनोमियल है, ये सिंपल है ना, ये तो बाइनोमियल टर्म है, इस पे पावर क्या हमारे पास टेन, तो क्या होंगे, कितने टर्म्स होंगे, जो हमारा सफिक्स है उससे एक ज़्यादा, तो यहाँ पे हमारे पास जो इंडेक्स है, सॉरी सफिक्स बोल रहा हूँ, जो इंडेक्स है, जो पावर है उससे एक ज़्यादा, तो यहाँ पे पावर क्या है टेन, तो टेन से एक ज़्यादा क्या हो गया इलेवन, तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे इलेवन। तो थर्ड में तो ऐसे ही आंसर आ गया। थर्ड में क्या हो गया, नंबर ऑफ टर्म्स क्या हो गए, नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो गए, इलेवन हो गए। अब आते हैं हम लोग फोर्थ पे। फोर्थ में देख लो क्या है। अब यहाँ पे देख लो, ये बाइनोमियल नहीं है, ये ट्राइनोमियल है। अब इसमें पूछ रहा है तुमसे कि बताओ कितने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे। यह हमारे पास बाइनोमियल नहीं है, ये हमारे पास क्या trinomial, two x plus three y minus four z. क्या हमारे पास two x plus three y minus four z पे पावर क्या हमारे पास एन। और तुमसे क्या पूछ रहा है कि बताओ इसको अगर मैं एक्सपेंड करूं तो कितने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे ऐसे हम नहीं बोल सकते कि नंबर ऑफ टर्म्स हमारा एन प्लस वन होगा, फिर वो गलत हो जाएगा। क्यों? Because number of terms n plus one तभी होगा जब ये बाइनोमियल की, ये सॉरी ट्राइनोमियल की जगह बाइनोमियल हो। अगर बाइनोमियल होता, अगर ऐसे लिखा होता two x plus three y पे पावर एन ऐसे लिखा होता, तब तो number of terms n plus one होता। बट यहाँ पे बाइनोमियल तो है नहीं, यहाँ पे क्या हमारे पास ट्राइनोमियल, तो फिर कितने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे अभी हम लोग डायरेक्ट नहीं बोल सकते, इसको हमें थोड़ा मैनुपुलेट करना होगा। मैनुपुलेट करने का ये मतलब हो गया कि इसे हमें करना क्या होगा कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, देखना ध्यान से, टू एक्स और plus three y minus four z. अब three y minus four z को हमने एक सिंगल टर्म मान लिया, three y minus four z को हमने क्या मान लिया, एक सिंगल टर्म मान लिया, और टू एक्स को एक सिंगल टर्म मान लिया। तो अब क्या होगा कि अब उसके बाद मैं चलो इसे एक्सपेंड करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इसको बाइनोमियल बना दिया हमने, अब बाइनोमियल बना के मैं इसे एक्सपेंड करता हूँ, तो एक्सपेंड करूँगा तो क्या होगा, एन सी ज़ीरो, पहला टर्म हमारा क्या है टू एक्स, तो टू एक्स पे पावर क्या होगा, टू एक्स पे पावर एन, और यहाँ पे क्या होगा three y minus four z पे पावर ज़ीरो, ऐसे हो जाएगा ना। फिर क्या लिखेंगे एन सी वन, फिर क्या होगा टू एक्स पे पावर क्या होगा एन माइनस वन, और फिर उसके बाद क्या होगा three y, three y minus four z पे पावर वन। फिर क्या होगा हमारे पास, फिर प्लस होगा एन सी टू, फिर क्या होगा टू एक्स पे पावर एन माइनस टू, फिर क्या होगा ये three y minus four z पे पावर टू, फिर क्या होगा N C three, two x पे पावर एन माइनस थ्री, और यहाँ पे क्या होगा three y minus four z पे पावर थ्री। ऐसे करके चलेंगे।
लास्ट वाला टर्म क्या होगा, एन सी एन, और फिर क्या होगा, टू एक्स पे power n minus n zero, और यहाँ पे क्या होगा, three y minus four z पे पावर एन। अब बात को ना ध्यान से सुनो, ये पहले बताओ इसमें ये क्या हमारा, ये एक सिंगल टर्म है, ये जो है ना ये एक सिंगल टर्म है, ये जो दिख रहा है आपको ये एक सिंगल टर्म है। समझ में आ रही बात? क्यों? Because three x minus four z पे पावर जीरो है तो ये तो वन के इक्वल है, ये n C zero two x पे पावर एन, तो ये एक सिंगल टर्म हो गया। तो यहाँ से हमें क्या मिला, एक टर्म मिला। देखना नंबर ऑफ टर्म्स में लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना, नंबर ऑफ टर्म्स में लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ टर्म्स। यहाँ से हमें क्या मिला, एक टर्म मिला, नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पे वन मिला। अब आ जाओ इस पे, अब आ जाओ इस पे, इसमें बताओ कितने टर्म्स होंगे। N C one two x पे पावर एन माइनस वन, ठीक है, जब थ्री वाई से मल्टीप्लाई होगा तो एक टर्म मिलेगा, फिर माइनस फोर जेड से मल्टीप्लाई होगा तो दो टर्म मिलेगा। मतलब ऑन द होल ये जो एक सिंगल टर्म है ये दो टर्म्स को जनरेट कर रहा है। ये जो सिंगल टर्म दिख रहा है ना तुम्हें, ये दो टर्म्स को जनरेट कर रहा है। तो यहाँ से हमें कितने टर्म्स मिल जाएंगे, अगेन प्लस टू। फिर आ जाओ इस पे, इस टर्म पे आ जाओ, इस पे पावर क्या है, टू। तो जब इस ब्रैकेट को तुम ओपन करोगे तो इसमें कितने टर्म्स होंगे, थ्री टर्म्स होंगे। और ये जो लिखा हुआ है ना N C two two x पे पावर एन माइनस टू, इन ब्रैकेट के थ्री टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो ऑन the whole ये जो सिंगल टर्म है ये कितने टर्म्स को प्रोड्यूस करेगा, ये तीन टर्म्स प्रोड्यूस करेगा, तो प्लस थ्री हो गया। आ रही होगी बात समझ में? अब फिर इस टर्म में आ जाओ, ये कितने टर्म्स को जनरेट करेगा, यहाँ पे ये फोर टर्म्स बनेंगे। कैसे, three y minus four z पे पावर थ्री है, तो इस ब्रैकेट में जो लिखा है ना three y minus four z पे पावर थ्री, ये जो लिखा हुआ है, जब इस ब्रैकेट को तुम ओपन करोगे तो इसमें कितने टर्म्स आएंगे, three plus one, four terms आएंगे इस ब्रैकेट से। और ये जो लिखा हुआ है ना N C three two x पे पावर एन माइनस थ्री, जब इस ब्रैकेट के फोर टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो नए फोर टर्म्स जनरेट करेगा। तो यहाँ पे आ गया plus four plus and so on, ऐसे आएगा ना, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या है, इस ब्रैकेट पे पावर क्या है, एन। तो इस ब्रैकेट को जब आप ओपन करोगे तो कितने टर्म्स होंगे, एन प्लस वन। और ये जो लिखा हुआ है ना N C n two x पे पावर जीरो, जब ये एन प्लस वन टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो कितने टर्म्स जनरेट करेगा, एन प्लस वन। तो यहाँ पे आ गया एन प्लस वन, ठीक है। तो ऑन the whole हमारे पास इतने टर्म्स मिल गए। कितने टर्म्स मिल गए, one plus two plus three plus four plus and so on n plus one. फिर आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, sum of n natural number, sum of first n natural number. ये क्या होता है, sum of first n natural number इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one upon two, ये फॉर्मूला होता है। पहले n natural number का सम क्या होता है, n into n plus one upon two. तो अगर मैं बोलूं कि sum of first n plus one natural number, पहले n plus one natural number का सम क्या होगा, अगर मैं तुम्हें बोलूं n plus n plus one, तो कुछ नहीं है, ये जो फॉर्मूला लिखा है ना इसमें n की जगह n plus one डाल दो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे n की जगह n plus one डाल दो तो ये हो गया n plus one, और ये क्या हो जाएगा, n की जगह n plus one डालो तो प्लस वन अपॉन टू, तो ये आंसर क्या हो जाएगा, n plus one n plus two upon two आ गया ना, one plus two plus three up to n plus one, तो हमें क्या मिल गया, n plus one into n plus two upon two. तो ये आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, n plus one into n plus two upon two, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो हमारे पास एक्सपेंशन लिखा हुआ है ना, two x plus three y minus four z पे पावर एन, इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स जो होंगे वो इतने होंगे, देख लो, n plus one into n plus two upon two, इतने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर होगा। उसके बाद हमारे पास जो फोर्थ है वो फोर्थ पार्ट क्या है हमारे पास, one plus two x plus x square, ये हमारे पास है one plus two x plus x square to the power twenty. Fourth नहीं है, I think ये फिफ्थ है। फिफ्थ में क्या है हमारे पास, फिफ्थ में है हमारे पास one plus two x plus x square पे पावर ट्वेंटी। अब देखने में ये तो ट्राइनोमियल लग रहा है, देखने में क्या है, ये हमारे पास ट्राइनोमियल है, बट ये बाइनोमियल में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे, one plus two x plus x square का फॉर्मूला क्या होता है, वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, उस पर पावर ट्वेंटी लिख दिया, तो ये क्या हो जाएगा, वन प्लस एक्स पे पावर फोर्टी। अब ये तो बाइनोमियल में कन्वर्ट हो गया। अब अगर मैं बोलूं कि बताओ कितने नंबर ऑफ टर्म्स होंगे, तो बाइनोमियल में मैंने क्या बताया है कि जो इंडेक्स होता है, जो पावर होता है, उससे एक ज़्यादा नंबर ऑफ टर्म्स होता है। तो हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे forty plus one is equals to forty one. ये हमारा आंसर हो गया। I hope बात समझ में आ रहा होगा हमें करना क्या है। ठीक है, अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू में क्या है हमारे पास, बोला जा रहा है expand, expand x square plus two a पे power five by binomial theorem. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बाइनोमियल थ्योरम यूज करके इसे एक्सपेंड करो। तो बाइनोमियल थ्योरम का एक्सपेंशन ऑलरेडी बताया जा चुका है आप लोगों को। फाइव है, क्या लिखा हुआ है, x square plus two a to the power five. इसको एक्सपेंड करना है, कहाँ से एक्सपेंड करेंगे, पहले फाइव सी जीरो लिखेंगे। इसमें हमारे पास पहला टर्म क्या है, एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर पे पावर क्या होगा, फाइव माइनस जीरो। दूसरा टर्म क्या हमारे पास, टू ए, तो टू ए पे पावर क्या होगा, जीरो, ठीक है। फिर नेक्स्ट टर्म क्या होगा, फाइव सी वन, फिर क्या होगा, एक्स स्क्वायर पे पावर क्या होगा, इन दोनों का डिफरेंस फाइव माइनस वन, और जो दूसरा टर्म क्या हमारे पास टू ए, उस पे पावर क्या होगा, वन। फिर क्या होगा, फाइव सी टू, ठीक है। फिर पहला टर्म क्या हमारे पास एक्स स्क्वायर, फिर डिफरेंस क्या होगा, फाइव माइनस टू, और दूसरा टर्म क्या होगा, टू ए पे पावर टू। फिर क्या हमारे पास फाइव सी थ्री, क्या हमारे पास एक्स स्क्वायर पे पावर क्या होगा, फाइव माइनस थ्री, और टू ए पे पावर क्या होगा, थ्री। अब क्या होगा, फाइव सी फोर, फिर पहला टर्म क्या हमारे पास एक्स स्क्वायर, पावर का डिफरेंस लेंगे तो फाइव माइनस फोर, और दूसरा टर्म क्या हमारे पास टू है, तो टू ए पे पावर फोर। फिर क्या है होगा फाइव सी फाइव, पहला टर्म हमारे पास क्या एक्स स्क्वायर पे फाइव माइनस फाइव, दूसरा टर्म क्या हमारे पास टू ए, टू ए पे पावर फाइव। ऐसे हो गया, ये एक्सपेंशन हो गया, ठीक है। अब इस एक्सपेंशन को करना क्या है, सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए मैंने तुम लोगों को बता रखा है कि coefficient equidistant, binomial coefficient equidistant from the beginning and from the end are always equal. कहने का ये मतलब है कि फर्स्ट टर्म का बाइनोमियल कोफिशिएंट क्या है, फाइव सी जीरो, ठीक है, और लास्ट टर्म का बाइनोमियल कोफिशिएंट क्या फाइव सी फाइव, ये दोनों आपस में इक्वल होगा। फिर सेकेंड टर्म का बाइनोमियल कोफिशिएंट क्या फाइव सी वन, और सेकेंड लास्ट टर्म का बाइनोमियल कोफिशिएंट क्या फाइव सी फोर, ये दोनों आपस में इक्वल होगा। फॉर्मूला क्या यूज होगा, N C R plus, sorry, N C R is equals to N C R minus one, ये फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ मैं। कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, N C R is equals to N C N minus R, ये फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ। इस फॉर्मूले से क्या हो जाएगा, फाइव सी वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, five C five minus one is equals to five C four, ठीक है ना। तो ये फाइव सी फोर और फाइव सी वन का वैल्यू इक्वल होगा। सेम लाइन पर फाइव सी टू का वैल्यू, ये जो फाइव सी टू है इसका वैल्यू और ये फाइव सी थ्री का वैल्यू इक्वल होगा, ठीक है ना। ये तो ऑलरेडी बता रखा है प्रीवियस video lecture में, ये ऑलरेडी बताया जा चुका है आपको, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या हमें कि तुम इसको ऐसे देखो, फाइव सी ज़ीरो का वैल्यू क्या होगा, फाइव सी ज़ीरो का वैल्यू वन, और any number to the power zero except zero, zero को छोड़कर तुम दुनिया के किसी भी नंबर पे अगर पावर ज़ीरो डालते हो तो उसका वैल्यू वन होता है। ज़ीरो पे पावर ज़ीरो क्या होता है, नॉट डिफाइंड। तो एक्स स्क्वायर तो ज़ीरो है नहीं, ठीक है। यहाँ पे तुम ऐसे देखो, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे five to the power five ये ज़ीरो होगा, ठीक है। यहाँ पे चलो, यहाँ पे एक्स स्क्वायर पे पावर क्या है हमारे पास, फाइव, ठीक है। और two a to the power zero क्या हो जाएगा, वन, प्लस क्या हो जाएगा, फाइव सी वन का वैल्यू क्या होगा, फाइव, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर पे पावर क्या हो जाएगा, फाइव माइनस वन फोर, और टू ए पे पावर वन। फिर क्या होगा, five C two, five C two का वैल्यू क्या होगा, फाइव सी थ्री के इक्वल होगा, और five C three, five C two और फाइव सी थ्री इक्वल होगा, और फाइव सी टू का वैल्यू क्या होगा, फाइव सी टू का वैल्यू क्या होगा, five into four upon two into one, ठीक है। और यहाँ पे एक्स स्क्वायर पे पावर क्या आ रहा है, फाइव माइनस टू थ्री, और टू ए पे पावर क्या आ रहा है, फोर, सॉरी टू ए पे पावर टू, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर इंटू ए स्क्वायर, ठीक है। अब आते हैं फिर इस टर्म पे, five C three, five C three का वैल्यू और फाइव सी टू का वैल्यू तो सेम होगा, तो फाइव सी थ्री का वैल्यू भी क्या हो जाएगा, five into four upon two into one, ठीक है। उसके बाद आ रहा है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर पे पावर फाइव माइनस थ्री क्या आ रहा है, टू, और टू पे पावर थ्री, टू पे पावर थ्री क्या होगा, एट इंटू ए क्यूब, ठीक है। फिर प्लस फाइव सी फोर का वैल्यू क्या होगा, फाइव सी वन के इक्वल होगा, फाइव सी वन का वैल्यू क्या होता है, फाइव होता है, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर, और ये फाइव पे फाइव माइनस फोर क्या होगा, वन, और two to the power four क्या होता है, सिक्सटीन, और a to the power four ऐसे हो गया। फिर फाइव सी फाइव का वैल्यू और फाइव सी जीरो का वैल्यू सेम होगा, किसके इक्वल होगा, वन, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर पे पावर जीरो, एक्स स्क्वायर पे पावर जीरो, और यहाँ पे मैंने सही लिखा था आई होप, हाँ, और two a to the power two a to the power five, तो टू टू दी पावर फाइव क्या होता है, थर्टी टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, thirty two a to the power five. चलो एक मिनट, ये हो जाएगा हमारे पास thirty two a to the power five, ये हो जाएगा। अब इसे सॉल्व कर लो, एक्स पे पावर यहाँ से एक्स पे power ten plus five into five into two into x पे पावर एट इंटू ए पे पावर वन, तो ए ये क्या हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, तो फाइव टू ज़ा टेन, टेन, यहाँ पे क्या हो रहा है, टेन इंटू फोर फोर्टी, एक्स पे पावर सिक्स ए पे पावर टू, फिर ये भी टेन होगा, एक्स पे पावर फोर, टेन इंटू एट, यहाँ से एट भी ले लिया, एक्स पे पावर फोर, ए पे पावर थ्री, ठीक है ना। फिर इसको किया हमने, ये क्या हो जाएगा plus five into sixteen, x पे पावर टू, ए पे पावर फोर, प्लस ये क्या हो जाएगा thirty two, x square to the power zero का वैल्यू क्या होगा one, a to the power five. ऐसे मुझे ये कैलकुलेट नहीं करना चाहिए, बट मैं एक दो क्वेश्चन में कैलकुलेट कर दे रहा हूँ और इसके बाद जो क्वेश्चन करूँगा उसमें कैलकुलेट नहीं करूँगा, सिर्फ एक्सपैंड करके छोड़ दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, x to the power ten और फाइव टू ज़ा टेन, तो ये हो गया ten x to the power eight a plus forty x to the power six a square plus eighty x to the power four a cube, sixteen five ज़ा eighty x square a to the power four plus thirty two a to the power five. ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। Question number three, question number three में क्या बोल रहा है, using binomial theorem, using using binomial theorem expand expand one plus x by two minus two by x पे power four where x is not equals to zero. ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है कि बाइनोमियल थ्योरम यूज करके इसे एक्सपेंड करो। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात कि ये जो हमारे पास ब्रैकेट में लिखा हुआ है ना, ये बाइनोमियल नहीं है। बाइनोमियल थ्योरम यूज करना है, बट ये बाइनोमियल एक्सपेंशन नहीं है। Because क्यों नहीं है बाइनोमियल एक्सपेंशन? Because यहाँ पे हमारे पास थ्री टर्म्स हैं, यूज हमें बाइनोमियल थ्योरम करना है, बट जो गिवन है वो हमारे पास ट्राइनोमियल एक्सपेंशन है। तो कोई बात नहीं, ट्राइनोमियल को बाइनोमियल मान लेंगे। कैसे करेंगे, दो टर्म्स को एक सिंगल टर्म में कन्वर्ट करो तो फिर ट्राइनोमियल क्या बन जाएगा, बाइनोमियल। फिर बाइनोमियल पे तुम, फिर बाइनोमियल एक्सपेंशन यूज कर लो। कहने का ये मतलब है कि हमारे पास क्या है, ऐसे लिखा हुआ है one plus x by two minus two by x पे पावर क्या है फोर। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one plus x by two minus two by x पे पावर फोर। अब मैंने क्या किया कि जो x by two minus two by x इसे एक सिंगल टर्म में मान लिया और ये हमने एक सिंगल टर्म मान लिया, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो ये किस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, ये जो है ना हमारा, ये किस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, ये हो गया one plus x to the power n, इसके फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। तो ये क्या होता है, n C zero x to the power zero, n C one x to the power one, n C two x पे power two plus and so on, ये क्या होता है एन सी एन एक्स पे पावर एन। इसी को हम शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखते थे, r is equals to zero to n n C r x to the power r, ऐसे लिखते थे ना। अब यहाँ पे हमें करना क्या है कि ये जो हमारा एक्सपेंशन है ना, ये जो बाइनोमियल है, ये इसके फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पे x का काम क्या कर रहा है, यहाँ पे x का काम कर रहा है x by two minus two by x, इसको याद रखना है, ध्यान रखना है। तो अब चलो अब एक्सपेंड करते हैं हम लोग। एक्सपेंड कैसे करेंगे, one plus x by two minus two by x पे पावर फोर, इसको एक्सपेंड करेंगे तो क्या होगा, फोर सी जीरो एक्स पे पावर जीरो, एक्स का काम क्या कर रहा है x by two minus two by x, तो क्या होगा x by two minus two by x पे पावर जीरो। फिर क्या होगा फोर सी वन एक्स पे पावर वन, एक्स का काम क्या कर रहा है x by two minus two by x, two by x पे पावर वन। फिर क्या होगा four C two x, x का काम है x by two minus two by x पे पावर टू। फिर क्या होगा फोर सी थ्री एक्स की जगह x by two minus two by x पे पावर थ्री। फिर होगा four C four x by two minus two by x पे पावर फोर, ऐसे हो गया। ठीक है, अब ध्यान दो, ये क्वेश्चन थोड़ा लेंथी है, बट ऐसा नहीं है क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। लेंथी होने का मतलब ये है कैलकुलेशन करना होगा, कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चन है। ये तो हमारा वन हो गया, फोर सी जीरो का वैल्यू क्या होता है वन, और x by two minus two by x to the power zero, इसका भी वैल्यू वन। ठीक है, तो अब इसको मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, देखना ध्यान से। ये तो हो गया हमारा पहला टर्म, तो वन हो गया, प्लस फोर सी वन का वैल्यू हो गया फोर। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हो गया ये x by two minus two by x पे पावर वन है, ये सेम आ जाएगा, प्लस फोर सी टू का वैल्यू क्या होगा, four into three upon two into one. अब यहाँ पे तुम ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दो, तो ए स्क्वायर, ए का काम क्या कर रहा है एक्स बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा x square by four minus two a b, a का काम क्या कर रहा है एक्स बाई टू और बी का काम क्या कर रहा है two by x, minus two a b plus b square, तो बी क्या हो जाएगा फोर अपॉन एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, ये हमने कर दिया plus four C three, four C three का वैल्यू किसके इक्वल होगा, फोर सी वन के इक्वल होगा, तो ये हो गया वन। यहाँ पे देखो ये हो गया वन। अब यहाँ पे ना चाहो तो तुम बाइनोमियल लगा दो, चाहो तो तुम ए माइनस बी का होल क्यूब लगा दो, दोनों में आंसर आ जाएगा। तो हमने ए माइनस बी का होल क्यूब लगा दिया, तो ए माइनस बी का होल क्यूब क्या होगा, ए क्यूब, ए का काम क्या कर रहा है x by two, a cube minus three a square, a का काम है x by two, three a square b, b क्या हमारा two by x plus three a, a into b square, b का काम क्या कर रहा है टू बाई एक्स का whole square minus b cube, b का काम कर रहा है टू बाई एक्स, तो टू बाई एक्स का क्यूब, ठीक है, ये भी कर दिया। अब इस टर्म पे आ जाओ, इस टर्म में तुम्हें फोर है ना, यहाँ पे बाइनोमियल लगाना ही पड़ेगा, because a minus b to the power four कोई ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं है। फोर सी फोर का वैल्यू क्या होगा, वन। अब यहाँ पे तुम्हें बाइनोमियल लगाना होगा, तो क्या होगा फोर सी जीरो, हमारे पास क्या है एक्स बाई टू पे पावर क्या हो जाएगा फोर माइनस जीरो फोर, और ये क्या होगा टू बाई एक्स पे पावर जीरो। फिर यहाँ पे माइनस है ना ये, तो अल्टरनेट टर्म क्या चलेगा पॉजिटिव नेगेटिव, तो फिर लिखा माइनस फोर सी वन, फिर ये हो गया एक्स बाई टू पे power four minus one three और टू बाई एक्स पे पावर वन, फिर क्या होगा प्लस फोर सी टू, फिर क्या होगा एक्स बाई टू पे power two minus two two, और यहाँ पे क्या होगा टू बाई एक्स पे पावर टू, ठीक है। फिर क्या होगा फोर सी टू हो गया, four C three, sorry plus नहीं माइनस होगा, ऑल्टरनेट चलेगा ना पॉजिटिव नेगेटिव। फिर क्या होगा एक्स बाई टू पे power four minus three one, और यहाँ पे क्या होगा टू बाई एक्स पे पावर थ्री, फिर प्लस तो क्या होगा फोर सी फोर, और यहाँ पे होगा एक्स बाई टू पे power four minus four zero, और ये हो जाएगा टू बाई एक्स पे पावर फोर। अब बच्चों तुम लोगों को करना क्या है कि इसे कैलकुलेट कर लेना, कैलकुलेशन आता है ये, आप लोग को करना क्या है इसे कैलकुलेट कर लेना। जब कैलकुलेट कर लोगे तो ये जो टर्म दिख रहा है ना इन सबको कैलकुलेट कर लेना। कैलकुलेट करोगे तो फाइनल आंसर क्या आएगा वो मैं बता देता हूँ। फाइनल आंसर आएगा minus five minus four x plus x square by two plus x cube upon two plus x to the power four upon sixteen plus sixteen by x plus eight upon x square minus thirty two upon x cube plus sixteen upon x to the power four. देखो ये एज सच क्वेश्चन जो है ना, ये एज सच सिर्फ प्रैक्टिस के लिए, ये जो एक्सपेंशन है ना, इस एक्सपेंशन पे आपकी प्रैक्टिस हो जाए उसके लिए क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन बोर्ड में आ सकते हैं, अगर आएँगे बोर्ड में तो लॉन्ग टाइप में आएँगे, कभी भी शॉर्ट टाइप में नहीं आएँगे, because इस टाइप के क्वेश्चन में कोई हमारा दिमाग नहीं लग रहा है। सिर्फ क्या है, सिर्फ कैलकुलेशन इंटेंसिव क्वेश्चन है, सिर्फ हमें कैलकुलेट करना और कुछ भी नहीं है। ठीक है, I hope समझ में आ रही होगी बात। नेक्स्ट video, video lecture number five में हम लोग क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चन और करेंगे सॉल्व, फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर आएँगे। ठीक है, फिर ओके।